सर फरोशे की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजवे का दिल में है गेट 2018, बायोटेक के सोलुशन्स तुमारे सामने है पानी पीलो ठंडा, कुछ नी पता क्या सामने आने वाला है जाने कोशनों के जवाब ऐसे ही होंगे जैसे कि हमने किये थे दिल की धड़कने इस टाइम तेज हो रही होंगी सोलुशनों को देखने की बड़ी पिच्चे नहीं हो रही होगी क्या पता सोलुशन वही हों, जैसा हमने किये थे और अच्छानक मन भंगडा पाने लगे कोशनों के solutions को देख करके चलिए देखते हैं क्या होता है कोशन नमबर वन सबसे simple सवालों में से एक है outline, biochemistry की कोशन है कि इन में से कौन सी metabolic process mammal की cell के mitochondria में नहीं होती तो भाई थोड़ी सी अपनी metabolism की pathwork को revise कर लेते हैं glucose cell के अंदर आया glycolosis के तुरू pyruid बना pyruid गया, mitochondria के अंदर बना astylico enzyme तो भाई कौन सा बड़ा काम कर दिया astylico enzyme तो lipid भी बनाते हैं जब वो carnitin shuttle के तुरू mitochondria में आते हैं बीटा oxygen के तुरू तूट करके astylico enzyme में बनते हैं अब चाह स्टाल को enzyme में यहां से आए चाहे फिर glucose से आए जाएगा TCMA और TCMA इसे तोड़ करके carbon dioxide में convert कर दिया आता है यहाँ जो electron निकाले जाएंगे उन्ही electron के सहारे, electron transport chain proton pump करेगा और उसी pump का अस्तिमाल करके F1 particle ATP generate करेगा कहानी का नाम है oxidative phosphorlation अब यहाँ डाइग्राम में साब साब दिखाए दे रहा है TCA, beta oxidation और oxidative phosphorlation तो mitochondria कहानी है cytoplasm की कहानी है glycolosis तो क्या doubt है question के बारे में option number D, question number 4 इन में से कौन सा toxin neurotoxin है जहर दो बहुत सुने होंगे भई अब cholera नाम की बिमारी सुनकर के क्याद आता है lose motion या सिर में दर्द तो step to listen जैसे की नाम भी बता रहा है lysis करता है यह और erythrocytes का band बजाता है अग बारों में नाम छपवाने वाला toxin है यह वो toxin है जो कई बार use हुआ है चिठियों में, powder के रूप में तो भाई डबबा बंद खानों में भी यह toxin पैदा होता है बैट्रे के दुवारा तो diptheria का toxin बच्चों को vaccine लगाते हैं इससे बचने के लिए diptheria, whooping cough जब बात करते हैं coldra की toxin की तो target है intestine किसे और यह toxin cell के अंदर आने के बाद GPCR pathway को असर डालता है adenylyl cyclist का band बजाता है और cyclic AMPK लेवल बढ़ाता है और यही cyclic AMPK बड़ेवल लेवल है जो chlorine, sodium और पानी को intestine के lumen में छोड़ देते हैं जो हमें loose motion के रूप में लिखाई देते हैं तो steptolecin, steptococus इसके function की वज़े से ही RBC रप्चर हो जाती है और भाई, body में वो symptom लब लब होते हैं जिनकी वज़े से यह toxin खतरनाक माना जाता है तो botulinum का toxin है तो खाने का डबबन खाने पैदा होता है और वो भी fridge में रखे वे के अंदर इसलिए जब तुम कभी food packet खरीदते हो market से या juice का packet तो उसका लिखा होता है अगर puffed हो या leak हो तो लेना मत quarantine लेते हैं वो क्या पता toxin डवलाप हो गया हो ये bacteria भी toxin बना-बना करके इखटा करता रहता है अब जिसने भी ये भाई toxin वाला food खाया उसका तो बज़ गया band क्योंकि जहां normal nervous system में nerve impulse के दोरान esterocoline बनते हैं neurons से release होते हैं और सामने वाली muscles की cell पर message प्रवाइड गराते हैं कि चलो वई काम करो लेकिन ये toxin आ करके membrane को fuse करने जरो देता है तो esterocoline neurotransmitter जो होते हैं वो neurons के अंदर ही अटके रजाते हैं nervous system का band बजा दिया तो diptheria का toxin बहुत तरेगी cells पसर दिखाता है cell के अंदर आता है और आकर के ultimately E2F नाम के एक translation के initiation factor को block करता है बहुत जरूरी था ये translation को शुरू करवाने के लिए नतिज़ा इन cells के अंदर translation रुख जाता है और cell की death हो जाती है तो अब ये बताओ कि इन में से nervous system की story कहां आई botulinum के toxin में question number 12 इन में से कौन सा incorrect है protein structure के वारे में तो पहले protein structure कुछ foundation ही समझ लो जब amino acid आपस में जुड़े होते हैं end terminal to C terminals तो जो state chain होती हो से हम बोलते हैं primary structure ये primary structure different तरह के secondary structures में fold हो सकती है जैसे कि alpha helix, loops, तो turns, बीटा की sheet, तो random coils इन सब को fold करने के लिए non-covalent bond चाहिए हैं और ये non-covalent bond होते हैं backbone के carbonyl carbon और amide nitrogen के hydrogen के बीच में अगर ये peptide और fold हो जाए, tertiary level तक चली जाए तो भाई एक covalent bond भी मिल जाएगा जिसे बोलते हैं disulfide bond लेकिन tertiary level पर जब amino acid आपस में जुड़ते हैं तो भाई peptide bond के द्वारा जुड़ते हैं और peptide bond है 40% double bond character पाई electrons हैं यहाँ पे और इसे लिए इन atom के साथ जुड़े वे जो बाकी atoms हैं वो सब के सब एक plane में रहना पसंद करते हैं टू-dimensional sheet की तरह है जब भी कभी दो ऐसे atom जो आपस में non-covalent bond के दुवारा जुड़ने कोशिश कर रहे हैं तो भाई यह एक दूसरे के pass में आते हैं pass में आते हैं, pass में आते हैं repulsion शुरू हो जाएगा उनके बीच में इसलिए जैसे आप distance घटाओगे तो पहले तो attraction बढ़ता है दूरियां कम हुई तो attraction बढ़ा दूरियां जादे कम हुई ना तो जगडे शुरू हो आते हैं उनके बीच में आपस के negative charge के interaction की वज़े से repulsion की वज़े से इसलिए कहते हैं भाई रिस्तिदारियां दूर की अच्छी है जादे रिस्तिदार के आऊगे तो वहां भी बरतम बजने चुरू हो जाएंगे वंडर्वाल इंट्रेक्शन के लोज की वज़े से non-covalent interaction के दुआरा जो की favorable होते हैं बात तो ठीक है सभी जितनी भी peptides fold होती है उन सभी folds को आप alpha helices में या stance में या turn में डिफाइन कर सकते हो तो भाई random coil की बात कोन करेगा ताउत वाएगा नहीं आपे तो यह तो गलत हो गया ना तो C है दो non-covalent atom एक दूसरे से अपनी wonder wall radius से जाद है pass में नहीं आ सकते जाद है pass में लाओगे ना तो महावारा शुरू हो जाएगी उनके बीच में ठीक है तो और D कह रहा था कि भी peptide bond जो है वो nearly planner है अच्छा कासा planner है वाई सब तो option बचा B question number 15 एक cell आई और cell ने एक chemical छोड़ दिया वई X medium में cell का नाम था A और दूसरी cell ने इस signal molecule को पकड़ लिया और अपने अंदर signaling शुरू कर दी Y बना करके Y बनना indication था कि उसने signal लिया cell का नाम है B और अब पूछने कि इन दोनों cells की बीच में interaction कौन सा है auto, para, juxtra या intracrine तो समझ लेते हैं ये होते क्या हैं जब भी कभी कोई cell कोई signal molecule बनाती है और अपनी ही cell के अंदर signaling देना शुरू करते हैं तो इसे बोलते हैं intracrine signal molecule cell से बाहर आया और उसी cell के उपर आप इचपक गया जिस cell ने इसको बनाया था मतलब autocrine ये केमिकर लडोस परोस की cell में गया और वहां signaling कराई तो बोलते हैं paracrine अगर ये blood stream में गया और कहीं दूर जाकर किसी ओर cell के परसर दिखाया तो endocrine और अगर ये signal molecule membrane bound है सामने वाली cell के भी membrane bound receptors ने इससे interaction कर लिया तो जो signaling होगी उसे juxtracrine कहेंगे अब suppose करो कि तुमने अपने परोसी खिड़की पर पत्थर दे मारा बदले में वो डंडा ले के आ गया तो signaling कौन सी होई paracrine यहां भी तो अडोस परोस की cell की signaling की बात है और इसलिए यहां भी answer है paracrine तो question number 17 देखके लग रहा होगा वा भई मज़ा आ गया से कहते हैं जिसकी sequence messenger RNA के जैसी होती है चाहो तो यहीं कहीं solve कर लो यही same sequence टी की जगह पर यू लगा दो और ढूंड लो तुमारा answer अब कैसे आई बात DNA में sense stand कभी template की तरह काम नहीं करता तो इस double stand में जो दूसरा वाला stand है यह है जिसे आप anti-sense बोलते हैं और यही है जो template की तरह काम करेगा इसको पढ़ा जाएगा और इसको पढ़ने के बाद जो RNA बनेगा उस RNA की sequence हू बहू DNA के sense stand के जैसी होगी बस T की जगह पर यू होता है RNA में और इसी वज़े से इसका answer आगया तुमारा question number 20 अगर सीरम को मैं growth medium of human embryonic kidney cell line से hack से निकाल दो तो cell के साथ क्या बीथने वाली है पहले यह तो जान लो इसका काम क्या था जब भी किसी cell को हम growth medium में डालते हैं तो हम चाहते हैं वो grow करें और grow का करने का मतलब है फले और फूले मतलब divide भी करें नमबर भी बढ़ाए और अपना size भी proliferation cell को यह कराने के लिए कुछ signaling molecule चाहिए होते हैं जिनें बोलते हैं nitrogen और growth factor यह signaling molecule आते हैं signal transition pathway शुरू करते हैं और nucleus से कहते हैं उन genes को बनाओ जिनसे cycling and cycling बनने वाले हैं और यह cell को message मिल जाए कि division शुरू कर दो और growth भी अब cell को यह signaling molecule medium में तो मिलते हैं serum tonic की तरह काम करता है इसमें है growth factors और hormones जो cell को signal देते हैं grow करने के लिए divide करने के लिए तो यह help करते हैं के लिए भी इसके अलावा serum के अंदर एक खत्रना चीज भी होती है जैसे compliment, antibody जिस cells को आपने serum दिया था उसकी growth कराने के लिए यह compliment से antibody मार भी सकते हैं उनको असा ना कर पाएं इसलिए serum को पहले heat inactivate किया जाता है लेकिन यह कहानी यह थोड़ी है कहानी तो यह है कि इस अमरित के जढ़ने में जिसमें cell अभी तक इसनान कर रही थी अगर इस cell को यहां से निकाल दो यह इसके medium में से इस अमरित को गायब कर दो जो कि serum था तो क्या होने वाला है अगर cell के पास serum नहीं है medium में तो भाई cell divide तो करने वाली है नहीं क्योंकि signal तो है नहीं उसके पास जब तक mitogen और growth factor मिलेंगे नहीं cell proliferate करेगी नहीं तो cell चुपोके बैठ जाएगी cell cycle को बंद कर देगी तो answer हो गया तुमारा C question number 21 है human के telomeres की बात है तुमारी तो बात है या चुपके से अपनी किसी cell के DNA से पूछ लेते हैं कि किनारों पर कौन सी sequence लगी हुए तो भी answer मिल जाता खेर question की कहानी telomeres की लंबाई को ले करके हर DNA के किनारों को telomeres का जाता है और यहाँ पर एक repeated sequence मिलती जो तुमा पढ़ने में आबिर होगी ना भी आ रही हो तो देख लो zoom करके TTAGGG TTAGGG भाई यह है वो sequence जो telomeres की लंबाई को बना के रखती है telomeres नाम का enzyme है जो इन घटती हुई sequence को बढ़ा सकता है maintain रखता है replication की problem है अगर telomeres enzyme time काम ना करें तो telomeres की लंबाई छोटी होती है बट हमें क्या करना है हमें तो sequence मतलब है TTAGGG तो भाई सीधा सा ढूंड लो कि का है TTAGGG टिक करो और आगे बढ़ो question number 22 इन में से कौन सा principal component of innate immunity नहीं है यार question बढ़ा टफ है mucosal epithelium, dendetic cell, complement system memory b cell और हमें पता खाना है कि इन में से कौन सा innate immune system का part नहीं है बढ़ ये question मेरे बस की नहीं है इस question के लिए हमें extra faculty की help नहीं पड़ेगी और ये specialized immunology की मेडम का नाम है सुंदरी मेडम hello करना मत भूलना तो सुंदरी मेडम बहुत अच्छी तरीकर सा immunology पढ़ाती है ओ, sorry, गलत फोटू लग गया खैर, सुंदरी मेडम बहुत अच्छी सा immunology पढ़ाती है और अकसर यही सवाल करती है अकल बढ़ी या भैंस देख लो, अब question पूछ रखा है कि innate immunity की बात कर रहे है बाई innate immunity वो है जब पैदाईशी हमारे साथ आई थी तो जड़ा बताना मुझे क्या पैदा हुए बच्चे में T-cell और B-cell होती है क्या T-cell, B-cell हमारे specific immune system का part है, innate का नहीं है third line of defense और ये बच्चे के पैदा होने के काफी दिन बाद develop होती है इसलिए पैदाईशी बच्चे को बहुत सारी बिमारे होने खत्रा होता है उमर के साथ साथ दीरे दीरे ये B-cells की मात्रा बढ़ती जाती है और वो सीखती भी जाती है कि वह कैसे कैसे antigen होते हैं, किससे कैसे बीड़ना है memory B-cells memory B-cells का भी पैदाईशी है हमारे साथ नहीं होती और इसलिए इसका आंसर है D अब भाई भाई नापतोल की बात जिनोमिक DNA की बात कर रहे हैं बैट्टियरे से जिनोमिक DNA निकाल लिया और कह रहे हैं restriction enzyme का इस्तेमाल करके तोड़ भी लिया restriction enzyme 6 base pair की sequence को बचानता है और पूछ रहे हैं हम से कि लंबाई क्या है DNA के 20 की मुश्किल भी नहीं है इतना अगर तुम कुछ भी sequence लिलो for example यह है ECO R1 की sequence 6 base pair की है जी AATTC अब यह बताओ कि इस sequence के जिनोम में मिलने की probability क्या है तो अगर मुझे किसी भी sequence की probability निकाल नहीं हो तो एक के करके निपटलो पूछ लो भई guanine जी आप इस position पर मिलोगे इसके chance क्या है देखो किसी भी एक जगे पर मिलने के लिए adenine भी available है thiamine भी available है cytosine भी or guanine भी चार होते है base DNA में इन चार में से कोई सा एक है मिलना चाहिए जिसके हम बात कर रहे है guanine तो अकेला guanine मिल जाए इस जगे पर chance है 1 by 4 second position पर इडिन मिल जाए chance है 1 by 4 किसी भी जगे पर किसी एक specific base के मिलने की probability है 1 by 4 सारे के सारे एकटे मिल जाए तो भाई probabilities को multiply कर दो तो क्या अब भी मैं बताओ इसका अंसर क्या है 4096 base pair के लंबाई मिलने वाली है अगर मैंने इस enzyme का इस्तेमाल किया तो जो fragment मिलेगा तो question number 26 पूछ रहा है विचना the following amino acid is catalyzed by activated macrophages to produce reactive nitrogen especially इस मतलब RNS amino acid दे रखके हैं यहाँ पर 4 तो देखो यहार कहानी है macrophage की macrophage के हाथ कानून के हाथ जैसे लंबे होते है दूर दूर मौझूद bacteria नाम के culprits को भी पकड़ लेते है और पकड़ के जेदे ने डालते अपनी लंबी लंबी बजाओ का इस्तेमाल करके जिनने pseudoports कहते हैं जकर लेते हैं बैक्टिरिया को और एंगल्फ कर जाते हैं खा जाते हैं जैसे बोलते हैं फेगोसाइटोसिस अंदर बैक्टिरिया को वैसिकल के रूप में पैक कर लेते हैं फेगोजॉम और वेट करते हैं इम्यून सिस्टम के रिस्पॉन्स का इम्यून सिस्टम की से पूछते हैं भाई मार दें या छोड़ दें अगर मैसेज आया मारने का तो यह अपनी सेल के अंदर बहुत सारे इंपोर्टेंट रियक्टिव केमिकल्स बनाते हैं जैसे कि कुछ तो हैं ऑक्सिजन वाले जिनने बोलते हैं रियक्टिव ऑक्सिजन इस्पिशीज और कुछ हैं नाइट्रोजन वाले रियक्टिव नाइट्रोजन इस्पिशीज यह नाइट्रोजन और ऑक्सिजन के ऐसे-इसे मॉलेक्यूल्स हैं जिनमें कुछ इलेक्ट्र बूल जाते हैं और molecules डीरे दीरे करके बैक्टिरिया के टुकडे उड़ जाते हैं और यही टुकडे हैं जो बहार निकलाते हैं बात में इनकी हल्प से यह पूरे इम्मून सिस्टम को जगाते भी हैं तो जहां एक तरफ रियक्टिव नाइटोजन जो कि नौस नाम के एंजाइम बनाते हैं आर्जिन नाम के अमिनवासेट से तो यह बैक्टिर को डीड़ कराने में भी रोल निबाते हैं और हमारे इम्मून सिस्टम को यह मैसस देने में कि वह यहां है जो लडाई हो रही है और उन सिगनल्स को पचान करके ब्लड वैसल में स से खोब सारी WPC निकल आती है शुरुवात के इंफ्लेमेशन वाली रेक्शन यह जो पूरी फैमली है ना आर ओएस की और आरनेस की यह बड़ी लंबी चोड़ी फैमली है चाहे मैं सूपर ऑक्साइड की बात करूं ऑक्सिजन वाले केस में या इलकोक्साइड की तो आरनेस इस किसी भी बाएव मॉलीक्र के पास पहुंचेंगे तो यह उससे रेक्ट करके जुर जाते हैं और उसकी प्रपर्टी को बदल देते हैं बॉन्ड थो देते हैं पिखिर देते हैं मॉलीक्र को इसलिए था इंको अनको बनाने की कहाने चुरू होती है आर्जिनिन से जह हम आप बताओगी कौन सा मिनासिट है, जिसका अस्तेमाल किया गया, इरेक्टिव नाटिजन इस्पेशिस बनाने के रिए तो भाई यह है आरजिने, बात तो और भी बहुत सारी है, लेकिन यहां तो हम इतनी बात करेंगे, जब इमिरलोजी हम पढ़ेंगे, तो बाकी बाते दे के से, इस तयारी में ना सिर्फ CSIR NET की तयारी हो जाती है, तो गेट, लाइफ साइंस और बायोटेक की भी तयारी होती है, इन्हीं दो तयारियों में बाकी सारे एक्जाम अपने आप समाज आते हैं, इतना मुश्किल भी नहीं होती चीजे, हार एक चीज की अलग-लग तया नहीं है, क्लासिस जोइन करने के लिए मुझे वाटसप कर सकते हो 9013-902981 पर हम लोग कॉल करेंगे और समझाएंगे कि क्लास कैसे जोइन होती है, अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो भाई, लाइक कर लेना और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो बड़ी ची घंटी के साथ, तो भाई, iFly का साथ is like a catalyst का हाथ, तुमारे सपने भी और तुमारे एक्जाम भी बहुत जल्दी से पूरे हो जाने वाले हैं सक्सेस के साथ, थैंक यू कर दो बहुत कर दो भी कर दो बहुते हैं स्थक्राइब भी कर दो हुए आसे का सब्सक्राइब